नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कट ऑफ की प्रेडिक्शन करिए, DU कट ऑफ की, ठीक है। तो पिछला वीडियो जो मैंने पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था स्लाइटली लो होने वाली कट ऑफ, वो खुद मेरा ओपिनियन नहीं था भाई, वो द प्रिंट, आप लोगों ने सुना होगा, द प्रिंट एक मीडिया हाउस है, उसने अपनी इंटरव्यू लिया था डीयू पैनल के कुछ मेंबर्स का जो एडमिशन प्रोसेस में शामिल होते हैं, ऐसे मेंबर्स का एक इंटरव्यू लिया था, उसमें बाकायदा खबर छपी हुई है, आप जाके वहाँ उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे द प्रिंट की देख सकते हैं, ठीक है। आप लोग इतने सारे गंदे कमेंट्स करने लगे, कैसी मेंटेलिटी है, किस किस्म के इंसान नहीं है, तो आप जान सकते हैं भाई। डिसलाइक का बटन किस लिए यूट्यूब ने दे, दे रखा है? डिसलाइक करिए, अपनी ज़ुबान अपने कैरेक्टर को क्यों दिखाते हैं उल्टे सीधे कमेंट करके, गलत बात है ना। तो देखते हैं फिलहाल आज का वीडियो, आप जाके पढ़ लीजिए, आपको सेटिस्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल आज के कट ऑफ की बात करते हैं। तो टॉप टेन कोर्सेज, जो डीयू के टॉप टेन कोर्सेज हैं, जिनके लिए बहुत सारे बच्चे पूरे इंडिया से आते हैं, ठीक है। तो जिसमें पहला कोर्स आता है इंग्लिश का, बी ऑनर्स इंग्लिश, दूसरे नंबर पे आता है बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस, तीसरे नंबर पे आता है बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स, चौथे नंबर पे बीए प्रोग्राम्स आता है। बीए प्रोग्राम्स की बात मैं यहाँ नहीं करूँगा, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग कहेंगे तो करूँगा। बी ऑनर्स हिस्ट्री आता है चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे बी ऑनर्स साइकोलॉजी आता है, ठीक है। साइकोलॉजी का केस इस बार अलग होने वाला है। ये एक ऐसा सब्जेक्ट होगा डीयू ऑनर्स में, मीन्स डीयू में, जिसके लिए कट ऑफ जो है कम नहीं होगी इस बार। बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उन सब की कट ऑफ 0.25 से लेके 0.50 तक कम होने वाली है, डिक्रीमेंट होगा इतने परसेंट का, ठीक है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा डीयू पैनल कह रहा है, मीन्स डीयू एडमिशन में जो बैठे हैं पैनल्स वो कह रहे हैं, वहाँ के मेंबर्स कह रहे हैं, ठीक है। ऐसा द वायर में, सॉरी द प्रिंट में छपा हुआ है, आप जाके देख लीजिए। तो चलिए बात करते हैं पहली कट ऑफ की, बी ऑनर्स इंग्लिश। जो सेंट स्टीफन कॉलेज की बात करेंगे तो वो ऑटोनॉमस कॉलेज है, ठीक है, बेहतरीन कॉलेज है, ऑटोनॉमस कॉलेज है, और हिंदू कॉलेज जो है वो डीयू से एफिलिएटेड कॉलेज है, ठीक है। तो सेंट स्टीफन में 98 कट ऑफ जाने वाली है, ये मेरा प्रिडिक्शन है, इससे किसी का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो हिंदू कॉलेज जो है वहाँ 97.50 कट ऑफ होने वाली है, ठीक है। दूसरी कट ऑफ में, दूसरी कट ऑफ आने के चांसेस ही नहीं रहते हैं, ठीक है, क्योंकि पहली कट ऑफ में ही एडमिशन जो टॉप कोर्सेज होते हैं और टॉप कॉलेजेस होते हैं नॉर्थ कैंपस के, वहाँ पहली ही कट ऑफ में एडमिशन क्लोज हो जाता है। नॉर्मली तो डीयू में सात से आठ कट ऑफ आती हैं, कई ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पे दस से ग्यारह कट ऑफ ही आती हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में कई कॉलेज ऐसे होते हैं जो अपनी कट ऑफ को इंक्रीज़ करके रखते हैं। रीज़न यही होता है कि ओवर क्राउडिंग से बचने के लिए, ओवर एडमिशन से बचने के लिए, इसीलिए वो अपनी कट ऑफ को बढ़ा के दिखाते हैं, जबकि जाते जाते लास्ट में इसीलिए उनकी कई कट ऑफ्स आ जाती हैं, ठीक है।
तो हर बार क्या होता है, सेंट स्टीफन हो गया, हिंदू कॉलेज हो गया, एसआरसीसी हो गया, तो यहाँ पहले ही कट ऑफ में सीटें फिल हो जाती हैं, ठीक है, क्योंकि ये नॉर्थ कैंपस के अच्छे कॉलेज हैं, ठीक है। तो दूसरा कोर्स की बात करेंगे तो वो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस की बहुत ज़्यादा डिमांड है, ठीक है, इंग्लिश के बाद। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन जो कॉलेज है वो है आपका Hindu college. Hindu college political science के लिए, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए बहुत ही प्यारा कॉलेज है, ठीक है। तो यहाँ की कट ऑफ इस बार रहने वाली है 97.75%, ठीक है। दूसरी कट ऑफ की कोई चांसेस नहीं है, पहली कट ऑफ में ही सीटें फिल हो जाती हैं यहाँ पे। फिर उसके बाद लड़कियों की बात कर ले, गर्ल्स के लिए अगर वो जाना चाहती हैं तो एस आर हिंदू कॉलेज ना जाके एस आर सी सी जा सकती हैं, सॉरी लेडी श्री राम कॉलेज जा सकती हैं, ठीक है। तो ये विमेंस का कॉलेज है, उनके लिए बेहतरीन मीन्स 98.75, यहाँ सिर्फ और सिर्फ लड़कियों का एडमिशन होगा, ठीक है। 98.75 कट ऑफ जाती है। अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो हिंदू कॉलेज ना जाके आप यहाँ एडमिशन ले सकती हैं, ठीक है। वर्जिन ट्री से बच जाएंगे आप लोग। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, सॉरी यार, तीसरा तीसरा कोर्स देखते हैं, वी ऑनर्स इकोनॉमिक्स का, ठीक है। तो वी ऑनर्स इकोनॉमिक्स जो यहाँ पे पॉपुलर कोर्स है वो तीसरे नंबर का डीयू डी यूनिवर्सिटी में, वो है इकोनॉमिक्स ऑनर्स का, ठीक है। तो ये इसके लिए सेंट स्टीफन अच्छा रहेगा या फिर एसआरसीसी, ठीक है, Shri Ram college of commerce. तो एसआरसीसी या तो बढ़िया है डीयू का, या फिर ऑटोनॉमस कॉलेज आप सेंट स्टीफन ले सकते हैं। तो एसआरसीसी में जो कट ऑफ इस बार रहने वाली है वो 98.50 समथिंग रहने वाली है, ठीक है। तो मतलब पिछली कट ऑफ से कम ही रहेगी, ये जान के चलिए, आप समझ के चलिए। सेंट स्टीफन की 98.25 रहने वाली है, ठीक है। दूसरी कट ऑफ आनी नहीं है क्योंकि पहले में ही फिल हो जाएगी सीट। तो चौथे नंबर का जो बहुत ही पॉपुलर कोर्स है वो बी ऑनर्स हिस्ट्री का है। तो इसके लिए जो बेहतरीन कॉलेज है वो हिंदू कॉलेज है, Delhi commerce and art, Delhi commerce of arts and commerce, ठीक है, Delhi college of arts and commerce. ये दो कॉलेज हैं जो हिस्ट्री ऑनर्स के लिए बहुत ही बेहतरीन कॉलेज हैं। अगर आपके परसेंटेज थोड़ा कम है तो आप Delhi college of arts and commerce में एडमिशन ले सकते हैं। हिंदू कॉलेज तो ठीक है, उसकी कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा जाती है, लेकिन जो हिस्ट्री ऑनर्स के लिए थोड़ा कम ठीक मीन्स ठीक है, अच्छा कॉलेज है, लेकिन उसकी परसेंटेज कट ऑफ थोड़ा कम जाती है, वह है Delhi college of arts and commerce. History का ये अच्छा कॉलेज है, लेकिन यहाँ कट ऑफ जो है वो कम जाती है, ठीक है। तो इसकी कट ऑफ 93.75% इस बार रहने वाली है और मैक्सिमम जा सकती है दूसरी कट ऑफ 93% आ सकती है, ठीक है।
सबसे कम कट ऑफ इसी कॉलेज की रहने वाली है ऑनर्स के लिए। बी ऑनर्स साइकोलॉजी की बात करेंगे, ठीक है। साउथ कैंपस में तो बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस होंगे जहाँ पे आपको कट ऑफ मीन्स 90 के आसपास भी एडमिशन मिल जाएगा आराम से ऑनर्स में ही। तो बीए ऑनर्स साइकोलॉजी, ये मैं जो कट ऑफ बता रहा हूँ ये जनरल के रेफरेंस में बता रहा हूँ, ठीक है। जितने भी कट ऑफ मैं बता रहा हूँ ये सारी कट ऑफ जनरल कैटेगरी के रेफरेंस में बता रहा हूँ, ठीक है। और ओबीसी, एससी, एसटी तो थोड़ा सा उनका ईडब्ल्यूएस क्या है, कभी-कभी देखते हैं ईडब्ल्यूएस ओबीसी की कट ऑफ सेम आ जाती है, ठीक है। कभी-कभी तो कम भी चली जाती है, ईडब्ल्यूएस ओबीसी के कंपैरिजन में कम भी आ जाती है, ठीक है। जो लास्ट कट ऑफ कोर्स देखेंगे हम, जो पाँचवें नंबर का पॉपुलर कोर्स है डीयू का, वो है बीए ऑनर्स साइकोलॉजी, ठीक है। इसके लिए जो अच्छे कॉलेजेस हैं वो है Jesus and Mary college, lady Shri Ram college of college for womens, ठीक है। तो इनमें और जीसस एंड मैरी में हंड्रेड परसेंट कट ऑफ देखने को मिल सकती है। यही दो कॉलेज है, यही दो, यही एक ऐसा कोर्स है जहाँ पे आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। इंक्रीमेंट 0.25 का या 0.50 का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ साइकोलॉजी के केस में। तो 100% यहाँ कट ऑफ जा सकती है जीसस एंड मैरी कॉलेज में, ठीक है, साइकोलॉजी के केस में। और lady Shri Ram college for womens यहाँ 99.75% कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं स्पेशल और सारे वीडियोस बना दूंगा, टॉप 10 कोर्सेज या 5 था उसके बाद भी बना, बता दूंगा, ठीक है। तो कोई डाउट हो तो Instagram पर आप अपनी क्वेरी कर सकते हैं। हर अपडेट के लिए आपको Instagram पे मैं अभी इस कट ऑफ को लगा देता हूँ, आप देख सकते हैं वहाँ अच्छे से। और कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन या फिर Instagram पर करिए। और गंदे कमेंट्स वालों का वेलकम है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए, ठीक है।